जी जय हिंद साथियों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मैं हूं आपके साथ वसीम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel study with Waseem. तो सुबह की क्लास के साथ एक बार पुनः हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं और आज की क्लास में अपना नया प्रश्न जो है वो आपके सामने हाजिर हो गया है। तो प्रश्न बेहद ही शानदार है, क्लास को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। देखिएगा अपना प्रश्न क्या है कि मराठों ने 1711 में सर्वप्रथम राजस्थान की किस रियासत में प्रवेश करके धन वसूल किया था। भाई प्रश्न सीधी सीधी बात यह है कि प्रश्न हमसे पूछा गया है कि मराठों का राजस्थान में प्रवेश कहां पर हुआ था। आप सभी का मुझे लगता है कि गलत उत्तर आने वाला है। आप सभी उत्तर कमेंट करिएगा। सबसे पहले आप उत्तर कमेंट करो, उसके बाद में आगे की क्लास देखना, मैं सभी के उत्तर चेक करूंगा कि मराठों का राजस्थान में प्रवेश कहां पर हुआ था, जहां से मराठों ने धन वसूल किया था। सबसे पहले अगर मैं बात करूं मेवाड़ की, ऑप्शन नंबर बी में जयपुर लिखा, ऑप्शन नंबर सी में कोटा लिखा, ऑप्शन नंबर डी में लिखा साहब बूंदी। देखिएगा सबसे पहले अगर हम बात करें मेवाड़ की, देखो मेवाड़ की अगर बात करते हैं तो मेवाड़ के अंदर मराठों का प्रवेश जो है वो मेवाड़ के महाराणा जिनका नाम था संग्राम सिंह सेकंड, इस संग्राम सिंह सेकंड के काल में मेवाड़ जो है, इस मेवाड़ के अंदर मराठों का प्रवेश हो गया था। हम पढ़ते हैं कि संग्राम सिंह सेकंड जो थे, इन्होंने मराठों को राजस्थान से बाहर निकालने के लिए हुरडा सम्मेलन की रूपरेखा तैयार की थी। मराठों को राजस्थान से बाहर निकालने के लिए, मराठों को राजस्थान से बाहर निकालने के लिए, मराठों को राजस्थान से बाहर निकालने के लिए, मराठों को राजस्थान से बाहर निकालने के लिए किसकी रूपरेखा तैयार की थी? तो निकालने के लिए हुरडा सम्मेलन की रूपरेखा तैयार की थी। हुरडा सम्मेलन की रूपरेखा तैयार की थी। हुरडा सम्मेलन की रूपरेखा तैयार की थी। हालांकि हुरडा सम्मेलन इनके समय नहीं हुआ था, इन्होंने हुरडा सम्मेलन की सिर्फ और सिर्फ रूपरेखा तैयार की थी। और 1734 में संग्राम सिंह की मृत्यु हो जाती है। और जब संग्राम सिंह सेकंड की मृत्यु हुई थी तो उसके बाद में जगत सिंह सेकंड जब राजा बनते हैं तो जगत सिंह सेकंड के समय में कौन सा सम्मेलन हुआ था? हुरडा सम्मेलन हुआ था। कहने का मतलब है कि संग्राम सिंह के समय में मराठों का प्रवेश हो गया था मेवाड़ के अंदर। और इनका समय कितना था? तो इनका समय 1710 से लेकर 1734 ईस्वी तक था। इसी बीच मराठों का सबसे पहले जो है वो प्रवेश होता है। हालांकि पर्टिकुलर रूप से अपने मेवाड़ के अंदर जो हम जिले पढ़ते हैं, उदयपुर, चित्तौड़, राजसमंद, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, वहां पर नहीं हुआ था। तो, तो कहां पर हुआ था? यानी कि संग्राम सिंह के समय मराठों का प्रवेश जरूर होता है, लेकिन वो होता है मंदसौर में।
और मंदसौर जो क्षेत्र है ये मेवाड़ रियासत का हिस्सा था और मेवाड़ रियासत का हिस्सा होने के कारण हम कह सकते हैं कि मेवाड़ पर मराठों का सर्वप्रथम प्रवेश जो है वो 1711 में हुआ था। आप सभी के उत्तर लगभग बूंदी आ रहा था, लेकिन सही उत्तर इसका कौन सा रहने वाला है? मेवाड़ रहने वाला है। और ये जो हुरडा सम्मेलन था साहब आपका, ये हुरडा सम्मेलन कब हुआ था? ये हुआ था 17 जुलाई 1734 को हुआ था। 17 जुलाई 1734 को कौन सा सम्मेलन होता है? तो 17 जुलाई 1734 को हुरडा सम्मेलन हुआ था। 17 जुलाई 1734 को कौन सा सम्मेलन होता है? हुरडा सम्मेलन होता है। और हुरडा सम्मेलन किसके समय में हुआ था? मेवाड़ महाराणा जगत सिंह सेकंड के समय कौन सा सम्मेलन होता है? हुरडा सम्मेलन होता है। दूसरा ऑप्शन आपके सामने है जयपुर। अगर मैं जयपुर की बात करूं तो जयपुर के अंदर मराठों का प्रवेश कैसे हुआ था? जयपुर में सबसे पहले जो है वो मराठे किस राजा के समय के अंदर आ गए थे? देखो, अपने एक राजा हुए थे जिनका नाम था सवाई जयसिंह। क्या नाम था? सवाई जयसिंह नाम था। एक राजा थे जिनका नाम था सवाई जयसिंह और सवाई जयसिंह के समय में एक समझौता हुआ था 1707-8 में। इनके समय में साहब 1707-8 में एक समझौता होता है जिस समझौते का नाम था देबारी समझौता। इनके समय में कौन सा समझौता होता है? तो इनके समय में जो समझौता हुआ था जिस समझौते का नाम था देबारी समझौता, और देबारी समझौते के तहत इन्होंने मेवाड़ महाराणा अमर सिंह सेकंड और मारवाड़ के राव अजीत सिंह की पुत्री से इन्होंने क्या कर लिया था? विवाह कर लिया था। इन दोनों की बेटियों से विवाह किया था और इन्होंने इसमें शर्त रखी थी कि जो अमर सिंह सेकंड है इसकी पुत्री जो थी चंद्र कुंवरी, इससे उत्पन्न होने वाली संतान को आगे का उत्तराधिकारी बनाएंगे, यानी कि माधो सिंह को बनाएंगे। लेकिन इन्होंने सूर्य कुंवरी जो अजीत सिंह की पुत्री थी उससे उत्पन्न होने वाली संतान ईश्वरी सिंह को आगे का क्या बना दिया था? उत्तराधिकारी बना दिया था। और जब ईश्वरी सिंह को उत्तराधिकारी बनाया था तो ईश्वरी सिंह जो है सवाई जयसिंह के पुत्र ईश्वरी सिंह और जो माधो सिंह थे, इन्होंने इन दोनों के बीच में उत्तराधिकारी को लेकर राजमहल या टोंक का युद्ध हुआ था और दूसरा बगरू का युद्ध हुआ था। इसमें मराठे सबसे पहले जो है वो यहाँ पर आ जाते हैं। हालांकि इससे पहले की भी अगर बात करें, जयसिंह के समय की बात करें तो जयसिंह की एक पत्नी हुआ करती थी और जयसिंह की जो पत्नी थी जिसका, जयसिंह की एक बहन हुआ करती थी और जयसिंह की बहन जिसका नाम क्या था? अमर कुंवरी नाम था। और अमर कुंवरी जो थी, इस अमर कुंवरी की शादी बूंदी के राजा बुद्ध सिंह के साथ हुई थी और बुद्ध सिंह के कोई संतान नहीं थी। कालांतर में जब उनके उमेद सिंह नाम का लड़का हुआ था तो उसको राजा बनाने के लिए वो बूंदी बुलाने के लिए किसको गई थी? मराठों को गई थी। अगर हम बात करें बूंदी की तो बूंदी में मराठों का प्रवेश लगभग 1723 के आसपास हुआ था और 1723 में मराठों को बुलाया किसने था? तो बूंदी के अंदर मराठों को बुद्ध सिंह की पत्नी, बुद्ध सिंह की पत्नी, बुद्ध सिंह की पत्नी अमर कुंवरी ने बुलाया था, अमर कुंवरी ने बुलाया था। तो साहब आपके इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहने वाला है वो सही उत्तर कौन सा होगा? तो इसका सही उत्तर होगा मेवाड़। मेवाड़ इसका बिल्कुल राइट उत्तर है, न कि बूंदी इसका सही उत्तर होगा। मेवाड़ की राजस्थान में मराठों का प्रवेश और धन वसूल सबसे पहले कहां पर हुआ था? तो ये हुआ था आपका मेवाड़ के अंदर। तो आज की क्लास में इतना ही। अगर आपको प्रश्न अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद।